गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक ज्ञानोदय भाग दो के पाठ बीस बुद्ध की सीख पढ़ेंगे। प्रस्तुत पाठ भगवान बुद्ध के द्वारा दी गई सीख यानी शिक्षा पर आधारित है। भगवान बुद्ध ने किसे और क्यों सीख दी, ये हम पढ़कर जानेंगे। किस नगर में, किसी नगर में एक व्यापारी रहता था। वह पूजा पाठ एवं भगवान में विश्वास नहीं करता था। प्यारे बच्चों, किसी नगर में कौन रहता था? किसी नगर में एक व्यापारी रहता था। वह किसमें विश्वास नहीं करता था? वह पूजा पाठ एवं भगवान में विश्वास नहीं करता था। अतः इस कारण से वह महात्मा बुद्ध के उपदेशों से सहमत नहीं था। यानी भगवान बुद्ध के द्वारा दिए गए उपदेश यानी ज्ञान की शिक्षा को वह व्यापारी नहीं मानता था। परंतु जहाँ भी जाता उसे बुद्ध द्वारा कही गई बातें ही लोगों से सुनने को मिलती। यानी वह जहाँ भी जाता वही लोग भगवान बुद्ध के द्वारा कही गई बातों के बारे में बात करते रहते थे। एक दिन महात्मा बुद्ध उसके नगर में आ पहुँचे। प्यारे बच्चों, महात्मा बुद्ध कहाँ आ पहुँचे? महात्मा बुद्ध उसके नगर में, व्यापारी के नगर में आ पहुँचे। उसी नगर यानी शहर में महात्मा बुद्ध आ पहुँचे। वे एक पेड़ के नीचे बैठकर अपने भक्तों को उपदेश दे रहे थे। प्यारे बच्चों, वो कहाँ बैठकर भक्तों को उपदेश दे रहे थे? वह एक पेड़ के नीचे बैठकर अपने भक्तों को उपदेश दे रहे थे, यानी उन्हें ज्ञान व धर्म के बारे में बता रहे थे। तभी वह व्यापारी भगवान बुद्ध के पास आया और उन्हें अनाप शनाप यानी अपमानजनक बातें बोलने लगा।
व्यापारी ने उन्हें कई अपमानजनक बातें कही, परंतु भगवान बुद्ध के मुंह से एक शब्द नहीं निकला। जब वह व्यापारी बोलते बोलते थक गया तो वह चुप हो गया। यानी जब तक व्यापारी बोलता रहा, भगवान बुद्ध चुपचाप सुनते रहे। जैसे ही वह व्यापारी थक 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 कर चुप हो गया, भगवान बुद्ध ने बड़े ही शांत स्वर में पूछा, वत्स यानी पुत्र, क्या तुम अपने घर में अतिथि यानी मेहमानों का स्वागत करते हो? व्यापारी बोला, हाँ करता हूँ। तब भगवान बुद्ध ने पूछा, तुम उन्हें खाने के लिए भोजन देते हो? तो व्यापारी ने बड़े गर्व से बोला, हाँ मैं उन्हें भर पेट भोजन कराता हूँ। इस पर भगवान बुद्ध ने फिर पूछा, यदि वह तुम्हारा दिया हुआ भोजन स्वीकार नहीं करे तो क्या होगा? यानी तुम मेहमानों को खाना परोसो और अगर वे खाना नहीं खाए तो? बुद्ध की यह बात सुनकर व्यापारी बोला, ये कैसा सवाल है? यदि वह भोजन नहीं करेंगे तो वह भोजन मेरे पास ही रह जाएगा। महात्मा बुद्ध नम्र वाणी में बोले, यानी बड़ी ही मीठी वाणी में शांत होकर कहते हैं, जो तुमने मुझे अनेक अपमानजनक शब्द दिए हैं वे तुम्हारे पास ही है, क्योंकि मैंने उन्हें स्वीकार नहीं किया है। जैसे अतिथि भोजन स्वीकार नहीं करते तो वह तुम्हारे पास रह जाएगा, वैसे ही मैंने भी तुम्हारी अपमानजनक बातें स्वीकार नहीं की, वो अब तुम्हारे पास ही रह जाएगी। इतना सुनने पर वह व्यापारी बड़ा लज्जित यानी शर्मिंदा हुआ और उसने दृढ़ निश्चय किया कि वह कभी किसी को अपमानजनक शब्द नहीं कहेगा और न ही कभी किसी के लिए बुरी भाषा का प्रयोग करेगा। ये कहकर वह महात्मा बुद्ध के पैरों में गिर गया और उनका अनुयायी यानी बुद्ध धर्म को मानने वाला, उनके उपदेशों को मानने वाला उनका शिष्य बन गया।
प्यारे बच्चों, जैसे महात्मा बुद्ध ने उस व्यापारी के क्रोध करने पर उस पर क्रोध नहीं किया, बड़े प्यार से वह शांत भाव से उसे समझाया। उसी प्रकार हमें भी जो हमारे पर क्रोध करें उस पर क्रोध न करके उसे उनकी गलती का एहसास करवाना चाहिए। प्रेम से तो हमारे बीच किसी प्रकार की लड़ाई नहीं होगी और हम सब प्रेम से रह सकते हैं। शब्दार्थ। व्यापारी, व्यापारी यानी व्यापार करने वाला, व्यापारी यानी व्यापार करने वाला। अतिथि, अतिथि यानी मेहमान। भोजन, भोजन यानी खाना। उपदेश, उपदेश यानी महान बातें बताना। नम्र, नम्र यानी विनीत या नरम। लज्जित, लज्जित यानी शर्म आना। धन्यवाद।